तो बही रीट का जो एक्जाम था जो सामाजीक विग्यान का जो एक्जाम था फो अपने कितने क्यों अटेंड करे अपने बडिया रहा और मतलब फुलीस की चोवभष्ता थी वो किस कैसी लिग आपको पांट चार मिनट के बाद आयो और ग्राम नहीं दे पाया आपका सिर आपका एक्जाम केसा गया तो क्या थोड़ा लेवल का था और जिक्क्य था पांट इस तो मतलब अगर कट्पिट के कोई बचाता है ना तो इस बार जो वेवस्ता थी पुलीस की और पर्यास करी थी तो पेपर लीग होने का चांज कम है नहीं हो पाएगा यह था रहा मेडम आपके एक्जाम तो देखें एक्जाम जो है वो खटम हो चुका है और यहां पे जो है काफी बीड करेंगे और इस्टुडेंट्स जो है वो भार आने भी लगे हैं कि कैसा रहा मेडम आपका एक्जाम किसा किया तो क्या इस तर था एक्जाम का कितने क्यों सुन करें आपने जबरा रही है तो भाई जैसे मैंने लोगों से बात्षीच की उसी साब से मैं आपको बता देता हूँ कि जितने भी लोग है उन्होंने लगबग सारे में से 125-130 के आसपास जो है लोगोंने क्यूसें अटेंड करें हैं और उसी की साब से आप अंदाजा लगा सकते है कि मेरिट जो कितनी रहने वाले जन्रेल की जो मेरिट है वो लगबग 130 और OBC की मेरिट जो साइद 125-127 के आसपास हो सकती है बाकि कुछ कहा नहीं जा सकते हैं यह सिर्फ आंकड़े हैं बाकि देखते हैं कि क्या होता है बस आप लोग से उनकी राय जानिए सबी नहीं कहा है पेपर पाफि बढ़िया गया अगी पार लीग हो आय इस बार लोग बोल रहे है की लीक बर इस बार जिया पर рget उपर से होता है आपकी बात बीश है आप देखया हैयो ग座ाम भी ईंटने क्यूंसे नटेंट इंट गरे है आपने? 110 110 तो क्या इस तर रहे मसले कहां तक जाने की उम्मीद है मेरी एक के लेवल नॉर्मल था यानि कि कम उपर देखे 110 120 सेफ स्पोर और जंदल जंदल का में बता है रोबी सी लोगता है चलिए धन्यवाद